शेरू नाम का एक शेर, जो बहुत साहसी और जिज्ञासु था, एक दिन जंगल में घूमने निकला। यह जंगल आम जंगलों से अलग था। इसे लोग जादुई जंगल कहते थे। शेरू ने सुना था कि इस जंगल में अजीब अजीब चीजें होती हैं, लेकिन उसकी जिज्ञासा उसे वहां खींच ले गई। जंगल में प्रवेश करते ही शेरू को एक अजीब सी हवा महसूस हुई। पेड़ पौधे चमक रहे थे और वहां की हवा में एक रहस्यमयी खुशबू थी। चलते चलते शेरू को एक चमकीला पेड़ दिखाई दिया, जो किसी खजाने की तरह चमक रहा था। उत्सुकता से शेरू उस पेड़ के पास गया। तभी उसे एक मधुर आवाज सुनाई दी, यह पेड़ तुम्हारे लिए नहीं है, शेरू। शेरू चौंक कर इधर उधर देखने लगा। सामने से एक जादुई परी प्रकट हुई। परी ने शेरू से कहा, यह जादुई जंगल केवल उन्हीं के लिए है जिनके दिल में सच्चाई और दया हो। तुमने इस जंगल की ओर आकर्षित होकर साहस दिखाया है, लेकिन इसे समझने के लिए तुम्हें और भी ज्ञान की आवश्यकता है। परी की बात सुनकर शेरू को एहसास हुआ कि असली ताकत बाहरी चीजों में नहीं, बल्कि भीतर के गुणों में होती है। उस दिन से शेरू ने जंगल से सीखा कि जादू और रहस्य केवल साहस से नहीं, बल्कि अच्छे दिल और समझदारी से समझे जाते हैं।